Hello everyone, how are you all. So आज से हम लोग एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम लोग page to page agriculture at a glance को कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। इसमें होगा क्या कि इस, इस पूरे सीरीज़ के बाद आपका एक भी क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन बुकिश, बुकिश कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपका वो गलत नहीं होने वाला है, ठीक है। एग्रीकल्चर एट ए ग्लांस से बहुत बार देखा गया है कि तीन चार क्वेश्चंस इतनी ज़्यादा अलग से टिपिकल से जो कि ना कि rksharma और ना कि दूसरे अदर्स बुक्स में मिलते हैं, वो यहाँ से आ जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करेंगे कि A to Z from zero to zenith, ठीक है, एग्रीकल्चर एट ए ग्लांस को कंप्लीट किया जाए। उससे क्या होगा ना कि उससे आपको ये बुक से तो क्वेश्चंस नहीं छूटने वाला है, ठीक है। तो आप मेरे साथ ये कंप्लीट करो, आ, हम लोग देखते हैं कितने दिन में कंप्लीट होता है। ये एक काइंड ऑफ चैलेंज के रूप में लेते हैं और हर दिन इसको कंप्लीट करते हैं। This is kind of new, uh, resolution. अब ऐसा चीज़ आप अभी यूट्यूब पे नहीं देखोगे कि कोई बुक्स कंप्लीट करवा रहा है, ठीक है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड, देखते हैं आपको कितना पसंद आता है ये। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लग रहा है या क्या सो सो लग रहा है, ठीक है। ओके, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो हम लोग पेज 32 से स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि यहाँ से ही इंपॉर्टेंट चीज़ें स्टार्ट हो रही है। उसके पहले बहुत वेरिएबल हैं चीज़ें, तो वेरिएबल चीज़ों को हम लोग नहीं छुएंगे क्योंकि उसको अलग से हम लोग उसको कर लेंगे, क्योंकि क्या है कि डेटा जो है ना ईयर बाय ईयर चेंज होता है, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं जो थोड़ा सा कांस्टेंट डेटा है, ठीक है। सो चलिए पेज नंबर 32 से, यहाँ आप देख सकते हो पेज नंबर 32 से स्टार्ट कर रहे हैं। तो पेज नंबर 32 में सबसे पहले हम लोग देखेंगे Nobel peace prize, Nobel peace prize for green revolution awarded to Norman Ernest Borlaug, ठीक है। नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉग को, जो कि फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन भी हैं, उनको मिला था, ठीक है। फर्स्ट लाइव स्टॉक सेंसस, इसके बारे में हम लोग बहुत बार बात की है, 1990, 1920, ठीक है। फिर हम लोग इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स में क्या इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे देख लेना ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग क्या देखेंगे, नेक्स्ट हम लोग को इधर कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे world milk day first June, environment day 5 June पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है। फिर national fish farmer day 10 July, honey day, honey के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं अभी, तो हनी डे देख लेंगे थर्ड सैटरडे ऑफ अगस्त, ठीक है। World coconut day 2 September, second September, world bamboo day 18 September, okay. चलिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे world farm women's farmer day fifteenth October, important है। World fisheries day twenty first November, national milk day twenty six November, important है। नेशनल एग्रीकल्चर एजुकेशन डे दिसंबर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट है। देखिए national agriculture education day third December, women in agriculture fourth December, world soil day, ठीक है, 5 दिसंबर, फार्मर डे बहुत इंपॉर्टेंट 23 दिसंबर, जय किसान जय विज्ञान वीक 23 से 29 दिसंबर। इंपॉर्टेंट प्रोग्राम्स के बारे में बात कर लेंगे हम लोग।
इसमें हम लोग देख लेंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, कितनों बार क्वेश्चन आया है, इतनी बार क्वेश्चन आया है कि मत पूछो। रिसेंट दो तीन साल से क्वेश्चंस नहीं दे रहे, पर आप देख लेना। 2016 में लॉन्च हुआ था इन खरीफ सीजन, ठीक है, लॉन्च बाय प्राइम मिनिस्टर, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग को क्या ज़रूरत है, आ, इसके स्कीम्स के प्रीमियम रेट्स तीन चार बार पूछे हैं, ठीक है। Two percent of for kharif crops, one point five percent for rabi and commercial and horticulture crops के लिए फाइव परसेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं एग्रीकल्चर ऐप्स। एग्रीकल्चर ऐप्स कब डाउन, कब लॉन्च किया गया? 2015 में दो लॉन्च किया गया, एग्री मार्केट मोबाइल ऐप और क्रॉप इंश्योरेंस मोबाइल ऐप, दो। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे ई नाम, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है 2016 में ये ई नाम आया है। ई नाम में आपको इंपॉर्टेंट क्या है कि टोटल कितने सारे इंटीग्रेटेड रेगुलेटेड मार्केट है, अभी थाउजेंड या ट्वेल्व हंड्रेड प्लस हो गए हैं टोटल, देख लेना एक बार। ये भी क्वेश्चन आया कि टोटल मार्केट्स कितने हैं, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आया है और ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे soil health card. Soil health card 2015 में आया है, ये भी बहुत बार क्वेश्चन आया है। टोटल पैरामीटर जिससे हम लोग स्टेटस नापते हैं सॉइल हेल्थ का, 12 पैरामीटर है, उसमें namely N P N P K S, zinc, ferrous, ferrous, copper, manganese, boron, P H, E C और ओ सी, इन सब ये सब पैरामीटर्स हैं, ठीक है। और soil health card provided all in the country in the interval of three years, अब शायद दो साल हो गया है, ठीक है, तो इसको आप देख लेना, ठीक है। फिर है परंपरागत कृषि विकास योजना। क्या है? परंपरागत कृषि विकास योजना, ये 2015 में आया। ये ना ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए है, ठीक है। Organic farming is promoted through adoption of organic village by cluster approach और पीजीएस सर्टिफिकेशन, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, ठीक है, 2015 में आया। ये सब इतना इंपॉर्टेंट है, मतलब 17, 18, 19 के एग्ज़ाम में ना afoco के 2017, 18, 19, 20 फेवरेट था ये सब, ठीक है। अब धीरे धीरे इनका चलन दो, दो तीन साल से हम नहीं देख रहे हैं कि ये आ रहा है, पर उसके पहले बहुत आता था, ठीक है। इसका आप देख लो कुछ कुछ लाइंस, हर खेत को पानी, per crop more drop, per crop per drop, ठीक है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर डीडी किसान चैनल आया 2015 में, ठीक है। देखो हुआ क्या ना, 2014 में जो गवर्नमेंट चेंज हुई ना, जो बीजेपी आई, उसके बाद बहुत सारा चीज़ जो है ना, बहुत सारा चीज़ अडॉप्ट किया गया। तो ये ना इसीलिए सब आपको जितना चीज़ दिखेगा ना 2014, 2015, 2016 में दिखेगा, ठीक है। तो बहुत सारे उस समय बहुत सारे ऐप लॉन्च हुए थे, बहुत सारे प्रोग्राम्स आए थे, ठीक है। तो जो भी चीज़ रहेगी ना इसके इर्द गिर्द ही रहेगी 2015, 2016 और थोड़ा मोड़ा 2014।
तो डीडी किसान चैनल जो है 2015 में आया। इसमें क्या है कि इंडियन एग्रीकल्चर के बारे में 24 घंटे टेलीकास्ट कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ होता है जाकि फार्मर को कुछ फ़ायदा हो सके। Neem coated urea, neem coated urea से क्वेश्चन ए फोर में आ चुका है, ठीक है। इसमें क्या है 2015 में गवर्नमेंट अलाउ किया नीम कोटेड यूरिया के का। इसमें क्या था कि जो यूरिया है ना उसमें नीम का कोटिंग कर देता था। तो क्या होता था, urea coated neem oil is known as neem coated urea. Only about 30 से 40 percent of N two in urea is utilise by plant. तो कोटिंग करने के बाद है ना यूरिया जो है ना बहुत धीरे धीरे बहुत धीरे धीरे ग्रेजुअल रिलीज होता था नाइट्रेट्स का, और इससे क्या होता था कि also use as a biopesticides. और फिर क्या होता था कि धीरे धीरे रिलीज़ होने से अच्छा एब्जॉर्प्शन पावर बढ़ जाता था। ये जो 30 से 40 परसेंट एब्जॉर्ब कर रहा है उससे एब्जॉर्प्शन पावर और बढ़ जाता था। फिर बात आती है interest subvention scheme I S S. 2006 में इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम्स आया, उसके तहत 7% इंटरेस्ट जो एग्रीकल्चर फार्मर को लगता है। तो उसमें क्या था कि अगर आप एक साल के अंदर रीपे कर देते हो पैसे को तो उस 7% में 3% सबवेंशन देके इफेक्टिव जो है वो 4% इंटरेस्ट रेट हो जाता है। ये क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में आ चुका है। Interest subvention scheme for short term crop loan, ठीक है। शॉर्ट टर्म क्रॉप लोन में क्या था कि इसमें अप टू 1 ईयर तक दिया जाता है अप टू 3 लाख रुपया, ठीक है। और ये borrowed by during the year 2017-2018। वही चीज़ मैंने जो बताया, 7% इंटरेस्ट था, 3% सबवेंशन हो जाता है और इफेक्टिव हो जाता है 2%। और अगर और अगर फार्मर, अगर in case farmer do not repay the short term crop loan in time, they would be eligible for interest subvention of 2%। पहले 3% अगर एक साल के अंदर दे रहे हो तो 3%, और अगर एक साल के अंदर आप रिपे नहीं कर पा रहे हो तो 2%, तो कितना हो जाता था इफेक्टिव 5%। अब एक था interest subvention scheme for post harvest loans, ठीक है। हार्वेस्ट हो गया, अब आपको उसको रखना है, रखने के लिए आपको इसमें जाना पड़ता है, क्या बोलते हैं, वेयर हाउसेज में। अब वेयर हाउसेज में क्या होता है कि पैसे लेते हैं, तो उसके लिए भी लोन सरकार दे रही थी, ठीक है। उसमें लोन का, लोन का कैसा पैटर्न था वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो देख लो ये अप टू 6 मंथ था फॉर केसीसी होल्डिंग फार्मर्स के लिए, ठीक है। Interest subvention scheme continue for 1 year, ठीक है, and will be implemented by NABARD and RBI. RBI और नाबार्ड के थ्रू ये इंप्लीमेंट किया गया था, ठीक है। In order to give a relief to small and marginal farmer who have to borrow 9% post harvest storage loan, ठीक है। इंटरेस्ट कितना था, 9% का, और सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो सबवेंशन 2% का देती थी, तो 7% इफेक्टिव होता था। पर ये अप टू 6 मंथ है। जैसे इसमें क्या हो रहा था, अप टू 1 ईयर था ना, जैसे 7% जो है उसमें 3% सबवेंशन मिल जाता था, 7% इंटरेस्ट था उसमें 3% सबवेंशन मिल जाता था, इफेक्टिव 4% आपको पैसा देना पड़ता था। कब तक?
एक साल के अंदर अगर रिपे कर दोगे पैसा तब, अगर एक साल से ज़्यादा हो रहा है तो वो पाँच परसेंट हो जाता था, ठीक है, पाँच परसेंट इफेक्टिव हो जाता था। वहीं पे पोस्ट हार्वेस्ट लोन में नाइन परसेंट है और नाइन परसेंट से दो परसेंट सबवेंशन मिलके सेवन परसेंट इफेक्टिव हो जा रहा है। कब तक? कब तक? सिक्स मंथ तक, ठीक है। यही है पोस्ट हार्वेस्ट लोन्स का इंटरेस्ट लेंथ का, इंटरेस्ट रेट का फीचर। अब भाई क्या हुआ कि नेशनल कैलेमिटी से आपका कुछ ख़राब हो गया, बाढ़ आ गया, हाँ बहुत ज़्यादा हवा चल गया, तो उसमें भी दो परसेंट इंटरेस्ट सबवेंशन का स्कीम सरकार रखी थी। अब एक और इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम था, इसमें क्या था, Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission D A Y N R L M, इसका, इसके बारे में भी एक बार ए एफ ओ में एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। तो इसमें क्या है कि इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन था, इसमें सेवन परसेंट इंटरेस्ट था, एकदम वही जो आपका इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम है ना उसी के हिसाब से ये भी था कि इसमें क्या था कि लेंडिंग रेट सेवन परसेंट था up to three lakh per S S G. Soil health group जो है ना, मतलब सॉइल हेल्थ ग्रुप नहीं, सेल्फ हेल्प ग्रुप सॉरी, ठीक है, एस एस जी होता है self help group, self help group, ठीक है। इसके बारे में वीडियोस बन रखे हैं, आप ये सब देख लेना अगर आपको देखना होगा तो। तो इसमें होता क्या है कि सेल्फ हेल्प ग्रुप को सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट में आप देते हो loan up to three lakh रुपया, ठीक है। और इसमें ना सबवेंशन वही वाला चीज़ है, थ्री परसेंट इंटरेस्ट का सबवेंशन दे देता है, अगर आप सही टाइम पे पैसा दे रहे हो तो, तो इफेक्टिव हो जाता है four percent, seven percent subsidy, three percent का सब्सिडी, तो इफेक्टिव कितना हो जाता है, effective interest rate is four percent up to three lakh rupees, ठीक है। S S G, S S G क्या होता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप। नेक्स्ट देखेंगे sub mission for agro forestry. Sub mission for agro forestry launch कब हुआ था, 2016 2017 में। इसका एक मोटो, एक स्लोगन था, हर मेट पे पेड़। हर मेड़ क्या होता है ना कि जैसे ये खेत है ना, तो खेत के किनारे किनारे वो थोड़ा ऊंचा मेड़ बनाते हैं, ठीक है। तो उसके मेड़ पे बोलते हैं कि हर मेड़ पे पेड़ लगा दो, तो उससे क्या होगा कि डबल फ़ायदा होगा फार्मर्स को, पेड़ भी लग गया और नीचे यहाँ पे फार्मिंग भी हो रहा है, तो उससे क्या होगा कि पेड़ का भी फ़ायदा, तो फॉरेस्ट्री भी बढ़ रहा है और एग्रीकल्चर भी हो रहा है। तो ये एक मिशन स्टार्ट किया गया, उसको बोला गया हर मेड़ पे पेड़। इसमें भी ना क्या होता था, गवर्नमेंट पैसा देती थी, अगर आप मेड़ पे पेड़ लगा रहे हो ना तो गवर्नमेंट कुछ आपको पैसे देगी। रेवोल्यूशन इन एग्रीकल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इजी चीज़ है, पर कभी-कभी गलती हो जाता है, ठीक है। जैसे आपको गोल्डन रेवोल्यूशन, फ्रूट प्रोडक्शन, ये सब कुछ कुछ चीज़ें हैं ना जो आपको याद रखना होगा। Prawn revolution, pink revolution, prawn production, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन आपको पता होगा, वाइट रेवोल्यूशन भी आपको पता होगा, येलो रेवोल्यूशन ऑयल सीड होता है, grey manures and fertilisers, blue आपको फिश पता होगा, रेड रेवोल्यूशन देख लो, हाँ राउंड रेवोल्यूशन पोटैटो के लिए होता है, सिल्वर रेवोल्यूशन एग्स के लिए होता है, ठीक है। ब्लैक रेवोल्यूशन बायोफ्यूल्स के लिए होता है, रेनबो के लिए एग्रीकल्चर, ठीक है, रेनबो के लिए ओवरऑल, ओवरऑल हर चीज़ का प्रोडक्शन के लिए के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो वो हो गया rainbow revolution. Food chain revolution food grain production, evergreen revolution, evergreen revolution important है, एक बुक एग्जाम में आया है, ए फोर में नहीं है, दूसरे एग्जाम में था एग्रीकल्चर रिलेटेड। इसमें क्या है कि एवरग्रीन रेवोल्यूशन अब सबको लग गया कि ग्रीन रेवोल्यूशन है, पर ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं है ये, ये है reduction in wastage of food grain and vegetable. यहाँ पे वेस्टेज और रिडक्शंस की बात कर रही है कि वेस्टेज को हमें कम करना है, ठीक है। ई रेवोल्यूशन, ई रेवोल्यूशन कोई बात नहीं, ये तो हमें पता है, यूज़ ऑफ डिजिटल टेक्नोलॉजी। और एक सेकेंड ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ, वो किस लिए है, प्रोटीन, राइस और पल्सेस के लिए, ठीक है। फिर आपको white revolution cattle welfare, blue revolution for fisherman welfare और सैफरन रेवोल्यूशन सोलर एनर्जी, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे फर्स्ट इन एग्रीकल्चर, ठीक है। First in agriculture is not that important, कुछ कुछ देख लेना, जैसे हाइब्रिड सनफ्लावर देख लो, हाँ इससे देखो क्वेश्चंस अभी तक मैंने देखा नहीं है, ठीक है, पर तब भी थोड़ा सा हाइब्रिड कॉटन देख लो, हाँ एच फोर देख लेना, ठीक है। Mango hybrid for commercial cultivation देख लेना, मल्लिका, मल्लिका किससे बना है, नीलम दशहरी से बना है, एन डी एम, ठीक है। एन डी एम क्या होता है, Neelam Dasheri, Neelam into Dasheri equal to Mallika, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे वायरल डिजीज कौन सा है, leaf curl of tomato tobacco, it's a viral disease, ठीक है। Rice variety introduce in India, India में इंट्रोड्यूस सबसे पहले कौन किया, कौन हुआ था, I R eight, ये पहला वेराइटी है जो इंडिया में इंट्रोड्यूस हुआ था। Dwarf variety of rice T N one, ठीक है। देखो राइस वेराइटी क्या था ना, सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था लंबा लंबा था, ठीक है। अब क्या होता था, हवा चलता था तो वो गिर जाता था, उससे बड़ा लॉस हो जाता था फार्मर्स को। तो उसके बाद क्या किया ना, एक डार्फ वेराइटी यूज़ किया गया, वो थोड़ा छोटा छोटा था तो हवा चलता था तो उससे बच जाता था, तो क्या इसीलिए डार्फ वेराइटी है टी एन वन बहुत फेमस हुआ, ठीक है। First rice high yielding variety T N one और टी एन वन फोर्टी वन को मिला के एक जया नाम का हाई यील्डिंग वेराइटी डेवलप किया गया। उससे क्या होता था कि वो बहुत एकदम यील्ड भी बहुत ज़्यादा और डार्फ भी है तो बहुत सही था, मतलब एकदम वाइट स्टैंड करता था अंडर अनफेवरेबल कंडीशन भी। फिर हुआ hybrid variety of mustard, hybrid variety PC Pusa Jai Kisan bio 902, बहुत अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत फेमस है ये, ठीक है। फर्स्ट हाइब्रिड वेराइटी ऑफ बाजरा मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। फिर नेक्स्ट हम लोग देखेंगे मैन मेड सीरियल बहुत एग्जाम्स में ये आया है, ठीक है। ये है triticale, triticale man made cereal है, ये वीट और राइस से बना है, के क्रॉस से बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे इधर कुछ इंपॉर्टेंट तो मुझे लग नहीं रहा है। इजिप्शियन वेराइटी ऑफ कॉटन देख लेना, हाँ सुजाता। चलिए super rice variety for saline and alkaline condition, अगर कंडीशन एल्कलाइन है सैलाइन है तो उसमें हम लोग यूज़ करते हैं लूनी श्री। इंटर स्पेसिफिक वेराइटी देख लो कॉटन का वारालक्ष्मी, और इन, इंट्रा स्पेसिफिक भी देख लेना, ठीक है, इंट्रा स्पेसिफिक वेराइटी भी देख लेना। नेक्स्ट हम लोग इधर कुछ इंपॉर्टेंट ज़्यादा है नहीं। Biotechnological crops introduced in India, biotechnological crops introduced in India is BT cotton, आपको पता है, सबको पता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे फर्स्ट हाइब्रिड इंडिया, कोई भी चीज़ पहला हाइब्रिड जो इंडिया में आया था वो है Pusa Meghdoot. Commercial biopesticide first जो था वो था स्पोरो स्पोरीन, ठीक है, ओके। फादर्स ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी नहीं पूछा है, कहीं भी नहीं मुझे देखने को मिला है। एमएससी के कुछ एग्जाम्स में मिल रहा है पर और बाकी कहीं इसकी इंपॉर्टेंस नहीं। थोड़ा सा ये देख लेना कि टिलेज एंड विलेज के फादर कौन है, तो वो जेथ्रो टुल है, और white revolution doctor Verghese Kurien, ये बहुत एग्जाम्स में पूछा गया है, ठीक है। Famous name of crops important है, हालांकि आपको पता होगा पर छोटी-छोटी गलतियां you know ना, छोटी-छोटी गलतियां हो जाती हैं क्योंकि इन सब चीज़ों में हमें बहुत कॉन्फिडेंस आ जाता है कि ये मुझे पता ही होगा। तो किंग ऑफ सीरियल कौन है, वो है वीट। क्वीन ऑफ सीरियल कौन है, वो है maize. King of coarse cereal कौन है, वो है sugar cane. King of pulses chickpea, और क्वीन ऑफ पल्सेस वो है pea. King of oil seed, oil seed का किंग जो है ग्राउंडनट है, ठीक है। ग्राउंडनट ऑयल सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, पर हम लोग तो देखिए हम लोग तो सरसों का ही यूज़ करते हैं ना, पर ग्राउंडनट किंग है। Queen of oil seed sesame, sesame queen है। किंग ऑफ वीट सबसे अच्छा किंग जो है वो कांग्रेस ग्रास है। कांग्रेस ग्रास नेट पे जरूर सर्च करना कांग्रेस ग्रास कैसा है, और अपने आसपास देखना कि वो है कि नहीं आपके आसपास, ठीक है। किंग ऑफ फ्रूट्स, फलों का राजा आम, वो आपको पता होगा। Queen of fruits, queen of fruits कौन है? Pineapple. King, king, king of temperate fruits, temperate fruits का किंग कौन है? Apple. King of spices black pepper, ठीक है। Queen of spices cardamom. King of vegetables you know that, queen okra भिंडी। Poor man meat soybean. Wonder crop soybean. Famine reserve millets. King of fodder crops berseem. तो भाई ये सब आप देख लेना, ठीक है। आ, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। नेशनल फ्रूट्स देख लेना, ठीक है। क्राइजेंथेमम, क्राइजेंथेमम ये देख लेना, ठीक है। ग्लोरी ऑफ ईस्ट, फिर ऑटम क्वीन भी बोलते हैं, ठीक है। बायो एनर्जी ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। King of flower crops rose और क्वीन ग्लैडियोलस है, ये देख लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे गोल्डन फाइबर जूट से निकलता है, वाइट गोल्ड किससे निकलता है, कॉटन से, ये इंपॉर्टेंट है। हाँ, thorny oil seed crop safflower जो है थॉर्नी ऑयल सीड क्रॉप भी बोला जाता है उसको। टर्म्स एसोसिएटेड विद क्रॉप्स, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पूरा अच्छे से कर लेना। इसमें क्यूरिंग किसमें होता है, क्यूरिंग टोबैको और टी में होता है, स्ट्रिपिंग जूट में होता है, निपिंग ग्राम में होता है, wrapping and tying sugar cane में होता है, प्रॉपिंग बनाना शुगर केन में होता है, थ्रैशिंग शुगर केन में होता है, और depok seedling rice, depok matter तो आपने पढ़ा ही होगा, ठीक है, डपॉक सीडलिंग राइस ये तो आपको पता होगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये क्वेश्चंस पूछते हैं। डी सकरिंग किस में होता है, डी टैसलिंग किसमें होता है, pegging of groundnut, retting of jute, ginning of cotton, ये एग्जाम ए फोर में आया हुआ है, ठीक है, टॉपिंग, स्टॉल्किंग, अरोइंग आया हुआ है, ठीक है, रतूनिंग एग्जाम में ए फोर में आया हुआ है, पार बॉइलिंग आया हुआ है, ठीक है, अर्थिंग अप आया हुआ है, ठीक है। देखो क्वेश्चंस कितने सारे, स्टैंडिंग किसमें होता है, तो मतलब ये इंपॉर्टेंट है भाई, ये देख लेना, बहुत अच्छे से देख लेना, ठीक है। ओ नेक्स्ट हम लोग देखेंगे toxins produce in plants. Toxins produce in plants important है, ये भी आप देख लेना। गॉसिफॉल टॉक्सिन्स कॉटन में, न्यूरोटॉक्सिन लैथ्रिटस में, uric acid rapeseed and mustard में, ठीक है। गोइट्रोजन, गोइट्रोजन सोयाबीन में, इसलिए गोइट सोयाबीन ज़्यादा नहीं खाया जाता है, ठीक है। कोमेरिन स्वीट क्लोवर में और H C N glycoside prussic acid during sorghum में, ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग कर लेते हैं आपको स्टेरॉय स्टेरॉइडल एल्कलॉइड्स पोटैटो में, मैंगो में रेजिन्स पाया जाता है, और ये कुछ खास नहीं है, फर्स्ट स्टार्ट वाला बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है। न्यूट्रिएंट्स एंड their sources, इससे एग्जाम में क्वेश्चन ए फोर में आ चुका है, इसलिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा है, ठीक है, यहाँ तक है तो इंपॉर्टेंट है, तो इसको कर लेना। नाइट्रोजन का सोर्स ऑर्गेनिक मैटर है, क्वेश्चन शायद बोरोन से आया था या मोलिबेडनम से आया था, ठीक है, तो मोलिबेडनम ऑल्विलीन सोर्स है, बोरोन टॉमेलिन सोर्स है, manganese magnetite, zinc sphalerite, chlorine apatite, ठीक है, sulphur gypsum, pyrite organic matter, ठीक है, phosphorus apatite, aluminium and ferrous phosphate, potash, potash mica, feldspar biotite, calcium dolomite, calcite, ठीक है, तो ये सब इंपॉर्टेंट है। तो आज हम लोग यहीं तक करते हैं, ठीक है। तो हम लोग 49 पेज नंबर तक कर चुके हैं, 32 पेज नंबर से 49 पेज नंबर तक हमारा क्लियर है, इसको कंप्लीट कर लेना भाई आप लोग, ठीक है। उससे क्या होगा कि हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे ना तो पढ़ने में मज़ा आएगा। 20 पेजेस लगभग अठारह, सत्रह, अठारह, बीस पेजेस कम कवर किया है हमने, धीरे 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 ऐसे ही कवर करते रहेंगे और हार्डली मंथ भी नहीं होगा और आपका शायद ये बुक कंप्लीट हो जाएगा, वो भी बहुत अच्छे से, जिसमें आप 100% सारे क्वेश्चन कवर कर पाओगे, है ना। चलिए, thank you, thank you so much, bye bye.